मीरा रोते हुए किचन की फर्श पर ही सो गई थी। कुछ देर बाद मीरा की नींद डोर बेल की आवाज़ से खुलती है। मीरा अपनी आंखें मसलते हुए उठी, तभी उसकी नज़र उसके पर पर जाती है जो बंद पड़ा था। मीरा चलकर हॉल में गई और डरते हुए खुद से कहती है, इतनी रात को आखिर कौन आया होगा। तभी मीरा को उस अनजान आदमी के कॉल की याद आती है, जिसके बारे में सोचते ही मीरा की आंखें बड़ी हो गई और उसका शरीर डर से कांपने लगा। मीरा कुछ देर रुककर दरवाजे को देखने लगी। उसे उस आदमी की धमकी याद आने लगी थी। वहीं बार बार बेल बजे जा रही थी, जिसे सुनकर मीरा का सुंदर चेहरा डर से पीला पड़ चुका था। मीरा डरते हुए धीमे धीमे दरवाजे की तरफ बढ़ती है और जल्दी से टेबल में रखे फ्लावर पॉट को अपने हाथ में उठाकर कसके पकड़ लेती है। उसके बाद मीरा डरते हुए दरवाज़ा खोलती है। मीरा की धड़कनें इतनी तेज थी कि उसका दिल ही निकलकर बाहर आ जाए। मीरा दरवाजे के पास रुककर गहरी सांस लेती है, फिर धीमे से दरवाज़ा खोलकर बिना दरवाजे के पीछे खड़े आदमी को देखे सीधा उस पर फ्लावर पॉट से हमला कर लेती है। लेकिन उस आदमी ने समय रहते मीरा का हाथ पकड़ लिया। तभी उसकी नज़र मीरा के डरे हुए चेहरे पर गई। मीरा ने डर के मारे अपनी आंखें कस के बंद कर ली थी और उस आदमी से अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। तभी मीरा को किसी की जानी पहचानी आवाज़ आई, जिसे सुनकर मीरा धीमे धीमे अपनी आंखें खोलती है। अपने सामने खड़े शख्स को देखकर मीरा की आंखों से आंसू बहने लगे। मीरा ने बिना कुछ सोच समझे अपने हाथ में पकड़े पॉट को फेंककर उस आदमी को कसके गले से लगा लिया और जोर जोर से रोने लगी। मीरा के सामने सोम खड़ा था। जब मीरा का फोन बंद आ रहा था तो सोम को उसकी फिक्र होने लगी, इसलिए वो किसी काम का बहाना बनाकर मीरा को देखने आया था। मीरा की ऐसी हालत देखकर सोम को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। रात भी काफ़ी हो चुकी थी, इसलिए सोम मीरा को कमरे के अंदर आता है और दरवाजे को अंदर से बंद लेता है। मीरा इतना ज़्यादा डरी हुई थी कि वो अभी भी सोम से लिपट कर रो रही थी। सोम मीरा के सर को सहलाकर उसे शांत करने की कोशिश करते हुए शिशस मीरा शांत हो जाओ, मैं हूँ यहाँ तुम्हारे पास। लेकिन मीर फिर भी रोए जा रही थी। मीरा की ऐसी हालत देखकर सोम के दिल में टीस सी उठ रही थी। कुछ ही देर में मीरा शांत हो गई। वो सोम के सीने से लगकर सिसक रही थी।
उसका चेहरा रोने की वजह से लाल हो गया था। सोम मीरा को ले जाकर उसे सोफे पर बैठाता है और खुद पानी लेने जाने के लिए खड़ा होता है तो मीरा उसकी शर्ट को कसकर पकड़ लेती है और डरी आवाज में कहती है, प्लीज हमें छोड़कर मत जाए, नहीं तो वो हमें ले जाएगा। मीरा की बात सुनकर सोम इतना तो समझ गया था कि वो किसी से डरी हुई है। सोम मीरा का हाथ पकड़कर उसे समझाते हुए कहता है, मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ, मैं तुम्हारे पास ही हूँ। सोम को बात पर मीरा को थोड़ी सुकून मिलता है। उसके बाद सोम किचन में जाकर मीरा के लिए पानी लेकर आता है। सोम पानी का गिलास मीरा को देते हुए कहता है, तुम पहले पानी पियो। जिस पर मीरा अच्छे बच्ची की तरह सोम के हाथ से गिलास लेती है और पानी पीने लगती है। जब मीरा थोड़ी रिलैक्स हुई तब सोम उसके बगल में बैठा और बोला, क्या हुआ, तुम इतनी परेशान क्यों हो? क्या किसी ने तुमसे कुछ कहा? सोम के सवाल सुनकर मीरा फिर से डरने लगी, जिस पर सोम उसके चेहरे को अपने हाथ में लेते हुए बोला, मुझ पर भरोसा है ना? मीरा अपना सर ना में हिला देती है। मीरा की इस हरकत से सोम का पोपट ही बन गया था, लेकिन फिर भी सोम मुस्कुराकर कहा है, गुड, चलो अब बताओ क्या प्रॉब्लम है। इतना बोलकर सोम मीरा को एक टक होकर देखने लगा। वहीं मीरा सोम की आंखों में देखते हुए अपने मन में पता नहीं क्यों लेकिन आपकी बाहों में हमें सेफ फील होता है। जबकि मीरा अभी सोच ही रही थी कि तभी सोम की आवाज़ उसके कानों में गई। सोम बोला, मीरा मीरा तुम सुन रही हो? मीरा एकदम से बोली, हाँ। मीरा को खोया देख सोम बोला, एवरीथिंग is fine. Meera अपना सर हाँ में हिलाकर कहती है, होम। मीरा कुछ सोचकर बोली, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? मीरा की बात सुन सोम थोड़ा सकपका गया। सोम अपने मन में बोला, वहाँ से तो काम का बहाना बनाकर आ गया, लेकिन अब यहाँ कौन सा बहाना बनाऊं? सोम कुछ न बोलते देख मीरा बोली, सर वो वो मैं तो बस यहाँ से गुजर रहा था कि तभी मुझे तुम्हारा घर दिखा तो मैंने सोचा कि तुमसे मिलता चलूं। मीरा अपनी आंखें छोटी करके सोम को घूरने लगी, जिसे देख सोम बोला, मुझे ऐसे क्यों देख रही हो? कहीं मुझे खाने का प्लान तो नहीं बना रही? सोम की बातों को इग्नोर करके मीरा कहती है, आपको कैसे पता मैं यहाँ रहती हूँ? अब तो सोम के गले से आवाज़ ही नहीं निकल रही थी, वो खुद अपनी बातों में दस गया था। सोम जल्दी से बहाना बनाते हुए बोला, तुम मेरी सेक्रेटरी हो और ऊपर से मेरी फ्यूचर वाइफ, तो इतना पता करना तो बनता है। ये कहते हुए सोम मीरा से नजरें चुरा रहा था, जिसे ऐसे करते देख मीरा को मन ही मन हंसी आ रही थी।
मीरा अपनी हंसी को छुपा धीमी आवाज में सोम से बोली, thank you. जिस पर सोम नासमझी से बोला, किस लिए? मीरा कहती है, मेरी इतनी केयर करने के लिए। और इतना बोल मीरा शांत हो गई। मीरा को चुप होते देख सोम बोला, और क्या? जिस पर मीरा जल्दी से बात को बदलते हुए बोली, सर रात काफ़ी हो गई है, अब आपको जाना चाहिए। मीरा की बात सुनकर सोम थोड़ा नाराज हो गया, लेकिन वो मीरा के सामने गुस्सा तो हो नहीं सकता था। कुछ देर तक सोचने के बाद सोम बोला, एक्चुअली मेरी कार खराब हो चुकी है, तो क्या मैं आज रात यहाँ रुक सकता हूँ? इतना बोल सोम मीरा को चेहरा देखने लगा। इससे पहले मीरा कुछ कहती सोम आगे बोला, लेकिन अगर तुम चाहो तभी, वरना मैं आज रात अपनी कार में ही बिता लूँगा। इतना कहकर सोम खड़ा हुआ और जाने के एक्टिंग करने लगा, जिसे देख मीरा पीछे से आवाज़ देकर बोली, ठीक है। मीरा की हाँ सुनते ही सोम के चेहरे पर बड़ी वाली मुस्कान आ गई, जिसे वो जल्दी से छुपा लेता है। वहीं दूसरी तरफ रघुवंशी पैलेस में सब खाना खाकर अपने अपने कमरे में सो चुके थे। तभी आधी रात को रूही की नींद खुली। रूही उठकर बैठ गई। रूही अपने कमरे की लाइट्स चालू करती है और कहती है, अरे यार फिर से भूख लगाई। कहते हुए रूही का मुंह बन गया। रूही आगे बोली, मुझे तो खाना बनाना भी नहीं आता, अब मैं क्या करूं? किसी को परेशान भी नहीं कर सकती। फिर कुछ सोचकर रूही खड़ी हुई और अपने कमरे से बाहर जाते हुए बोली। रूही आगे बोली, मुझे तो खाना बनाना भी नहीं आता, अब मैं क्या करूं? किसी को परेशान भी नहीं कर सकती। फिर कुछ सोचकर रूही खड़ी हुई और अपने कमरे से बाहर जाते हुए बोली, चल रूही, कुछ ना कुछ तो खाने को मिल ही जाएगा। इतना बोल रूही अपनी आंखें मसलते हुए किचन की तरफ जान लगी। पूरे पैलेस की लाइट्स बंद थी, जिस कारण वहां अंधेरा छाया था। रूही किचन में पहुंचती है और बिना लाइट्स ऑन किए फ्रिज खोलकर उसमें कुछ खाने के लिए ढूंढने लगती है। उनके अंदर देखकर रूही का मुंह बन गया। फ्रिज में सब्जियां और फल रखे थे, जिसे देख रूही अपना मुंह बनाकर खुद से बोली, अरे यार अब ये घास फूस खाना होगा। कहते हुए रूही एक सेब उठाती है। रूही जैसे ही फ्रिज बंद करने वाली थी उसकी नज़र आइसक्रीम पर पड़ी, जिसे देखते ही रूही के चेहरे में चमक आ गई। रूही जल्दी से आइसक्रीम उठाती है और फ्रिज बंद करके मुड़ती है। उसे सामने एक भयानक सा चेहरा दिखता है जिसके चेहरे पर लाइट पड़ रही थी।
उसे देख रूही जोर से चिल्लाए, आ भूत भूत। रूही चिल्ला ही रही थी कि तभी उसी के साथ एक और चिल्लाने की आवाज़ आए, आ चुड़ैल चुड़ैल। जैसे ही दोनों ने एक दूसरे की आवाज़ सुनी वो शांत हो गए और एक दूसरे का चेहरा देखने की कोशिश करने लगे। ये आदि था। आदि को पहचानते ही रूही ने चैन की सांस ली। रूही आदि के ऊपर गुस्सा करते हुए बोली, तुम इतनी रात में हाथ में टॉर्च लेकर भूतों जैसे क्यों घूम रहे हो? अभी तुम्हारी वजह से मुझे हार्ट अटैक आने वाला था। रूही की बात पर आदि भी झल्लाते हुए बोला, मेरी छोड़ो, तुम अपनी बताओ, ये चुड़ैलों के जैसे बाल खोलकर क्यों घूम रही हो? अगर मेरी जगह कोई और होता तो अब तक तुम्हें तांत्रिक के हाथों पकड़वा चुका होता। जिस पर रूही जबरदस्ती का मुस्कुराकर बोली, वेरी फनी, लेकिन तुम्हारा जोक भी तुम्हारी तरह था, बिल्कुल सड़ा हुआ बेकार। जिस पर आदि रूही को घूर कर देखता है और कहता है, मैंने जोक नहीं मारा, जो सच है वही कहा है। अब रूही का गुस्सा सातवें आसमान में पहुंच चुका था। रूही अपने गुस्से को कम करने के लिए लंबी सांस लेती है और खुद से कहती है, छोड़ ना रूही, तू भी किसके मुंह लग रही है, जिस काम से आई है वो करना। इतना कहकर रूही अपने हाथ के पकड़े सेब को खाने लगती है, जिसे देख आदि रूही को चिढ़ाते हुए बोला, तुम कितनी बड़ी भुक्कड़ हो ना। रूही गुस्सा करते हुए बोली, हाँ हूँ तो। आदि बोला, अगर इतनी ही भूख लगी है तो कुछ बनाकर खा लो ना। जिस पर रूही अपने दांत दिखाकर बोली, मुझे खाना बनाना नहीं आता। जिसे सुन आदि की आंखें बड़ी हो गई। वो रूही को देखते हुए बोला, तो तुम्हें फिर आता क्या है? रूही बड़े आराम से सेब को खाते हुए बोली, पानी उबालना। जिसे सुन आदि हैरान था। वो अपने मन में बोला, इस लड़की का कुछ नहीं हो सकता। इतना कहकर वो किचन की लाइट्स ऑन करता है, जिसे देख रूही बोली, अरे लाइट्स क्यों ऑन की, अगर कोई जाग गया तो? जिस पर आदि रूही को चुप कराते हुए बोला, अब मैं उल्लू तो हूँ नहीं जिसे अंधेरे में दिखता है। रूही आदि को नासमझी भरे भाव से देखने लगी। वहीं आदि किचन में कुछ सामान ढूंढने लगा, जिसे रूही देख रही थी। तभी आदि की नज़र नूडल्स पर गई, जिसे देख आदि मुस्कुरा दिया। आदि फिर फ्रिज खोलकर उससे सब्जियां निकालता है और काटने लगता है।
रूही आदि को देखते हुए अपने मन में बोली, ये क्या कर रहा है? रूही आदि से बोली, तुम क्या कर रहे हो? आदि सब्जियां काटते हुए बोला, हाँ वो मुझे ना किसी का मर्डर करने का मन हो रहा था, लेकिन अब मैं वो तो कर नहीं सकता ना, तो सब्जियां काटकर अपना फ्रस्ट्रेशन निकाल रहा हूँ। आदि की बात सुनकर रूही ने अपना मुंह बना लिया। कुछ ही देर में आदि ने नूडल्स बना दिए। आदि नूडल्स का बाउल रूही की तरफ करते हुए बोला, इसे खा लो और चुपचाप जाकर सो जाओ। रूही नूडल्स को देखकर खुश हो गई। रूही खुशी से उछल पड़ी। रूही आदि के गाल पर किस करके बोली, thank you हबी। इतना कहकर रूही नूडल्स का बाउल उठाकर अपने कमरे की तरफ चली गई। आदि तो अभी भी बर्फ की तरह जमा खड़ा था। उसके दिल की धड़कनें कंट्रोल से बाहर हो रही थी। आदि खुद को कंट्रोल करते हुए अपना सर झटकता है। आदि खुद से बोला, ये लड़की पूरी पागल है। इतना बोलकर आदि अपने कमरे की तरफ चला गया। आगे की कहानी में क्या होने वाला है? क्या सोम मीरा की प्रॉब्लम सॉल्व करेगा? क्या मीरा सोम को अपने बारे में बताएगी? आदि रूही के लिए अपनी फीलिंग्स समझ पाएगा? क्या होगा जब त्रिदेवियां ऑफिस जाएंगी? Audio by Sakil J X zero seven. Interview और वाणी का गुस्सा। Thank you हबी। इतना कहकर रूही नूडल्स का बाउल उठाकर अपने कमरे की तरफ चली गई। आदि तो अभी भी बर्फ की तरह जमा खड़ा था। उसके दिल की धड़कनें कंट्रोल से बाहर हो रही थी। आदि खुद को कंट्रोल करते हुए अपना सर झटकता है। आदि खुद से बोला, ये लड़की पूरी पागल है। इतना बोलकर आदि अपने कमरे की तरफ चला गया। रूही अपने कमरे में जाकर नूडल्स खाने लगी। खाने के बाद रूही मुस्कुराते हुए खुद से कहती है, कुछ भी कहो लेकिन अकडू नूडल्स बड़े अच्छे बनाता है। कहते हुए रूही की आंखों के सामने आदि का चेहरा घूमने लगा, जिसे याद करते ही उसके दिल की धड़कनें बढ़ने लगी थी। रूही अपने दिल पर हाथ रख खुद को कांटेक्ट करके कहती है, रूही तू ये क्या सोच रही है? भूल मत, वो तेरा दुश्मन है। रूही भले ये कह रही थी लेकिन शायद अब उसका दिल उसे मानने के लिए तैयार नहीं था। रूही के दिल ने अब बगावत कर दी थी, जो ना चाहते हुए भी आदि पर आ चुका था। जैसे तैसे अपने आप को शांत करके रूही सो जाती है। अगली सुबह वाणी सुबह सुबह बहुत खुश थी। वाणी तैयार हो रही थी। तभी आकाश उसके पास आया और पीछे से वाणी की कमर को पकड़ उसके कंधे पर अपना सर रखकर वाणी से कहता है, क्या बात है?
आज चेहरे पर कुछ ज्यादा ही खुशी झलक रही है, जिस पर वाणी मुस्कुराते हुए आकाश को देखने लगी। वाणी मुस्कुराते हुए कहती है, वो क्या है ना, मेरे पति मुझे बहुत प्यार करते हैं, बस इसलिए। वाणी इससे आगे कुछ बोलती, आकाश झटके से उसे अपनी तरफ घुमाता है, जिससे वाणी आकाश के सीने से जा टकराती है। वाणी आकाश की आंखों में देख रही थी, तभी आकाश वाणी के लिप्स पर किस करने लगता है, जिसके ऐसा करते ही वाणी की आंखें बंद हो गई। वाणी के दोनों हाथ आकाश के सीने पर चल रहे थे, वहीं आकाश के हाथ उसकी कमर पर दोनों अभी किस कर रहे थे। दोनों का प्यार परवाना छू रहा था कि तभी बाहर से रूही और साक्षी वाणी को आवाज लगाते हुए आती है। रूही बिना सामने की तरफ देखे वानू और कितना कहते हुए जैसे ही रूही की नज़र अपने सामने खड़े आकाश और वाणी पर गई, इसके वर्ड उसके गले में ही अटक गए। सामने का नज़ारा देख रूही की आंखें बड़ी हो गई। रूही झट से साक्षी का हाथ पकड़कर उसके साथ पीठ करके खड़ी हो गई। अब तक आकाश और वाणी ने भी उसकी आवाज़ सुन ली थी, जिसे सुनते ही दोनों के होश उड़ चुके थे। वाणी आकाश को धक्का देकर खुद से दूर करके खड़ी हो गई। उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। अब वाणी को आकाश के बहुत गुस्सा आ रहा था, क्योंकि हर बार आकाश दरवाज़ा अंदर से बंद करना भूल जाता था और वाणी को सबके सामने शर्मिंदा होना पड़ता था। वाणी ये सोच ही रही थी तभी रूही माफ़ी मांगते हुए बोली, सॉरी सॉरी, वो एक्चुअली मुझे डोर नोक करके आना चाहिए था। रूही की बात पर वाणी अपना गुस्सा छुपाते हुए कहती है, तुम दोनों यहाँ क्यों आई हो? जिस पर साक्षी रूही का हाथ पकड़ते हुए बोली, वो आज हमें ऑफिस जाना है, हमारा इंटरव्यू है ना। साक्षी की बात सुनते ही वाणी को याद आता है, वो जल्दी से रूही और साक्षी से बोली, तुम दोनों नीचे चलो, मैं आती हूँ। वाणी के इतना बोलते ही दोनों वहां से ऐसे भागी जैसे उनके पीछे पागल कुत्ता पड़ा हो। रूही और साक्षी के जाने के बाद वाणी आकाश को गुस्से से देखती है और अपने पैर पटकते हुए अपना बैग लेकर कमरे से बाहर निकल जाती है। वाणी को गुस्से में देख आकाश हैरान था। आकाश खुद से बोला, अब इसे क्या हुआ? आकाश अपना सर झटकते हुए खुद से कहता है, इन लड़कियों को समझ पाना किसी पत्थर पर अपना सर मारने जैसा है। कहते हुए आकाश भी कमरे से बाहर निकलकर नीचे हॉल में आ जाता है।
जहां सब लोग पहले से मौजूद थे। वाणी आकाश से गुस्सा थी, इसलिए वो अपना मुंह दूसरी तरफ करके खड़ी थी, जिसे देख रूही और साक्षी को मन ही मन हंसी आ रही थी। तभी अमन आकाश की तरफ देखते हुए बोला, ये लो भाई भी आ गए, अब चले ऑफिस। इतना कहकर अमन जैसे ही जाने को हुआ कि तभी आकाश की आवाज़ सुनकर उसके कदम रुक गए। आकाश तीनों लड़कियों की तरफ देखते हुए बोला, आज तुम लोगों का इंटरव्यू है और इसे तुम्हें खुद ही क्लियर करना होगा, इसमें कोई भी तुम्हारी हेल्प नहीं करेगा। ये सब आकाश, आदि, अमन और सोम की तरफ देखकर बोल रहा था, जिसे देख तीनों जल्दी से अपना सर ना में हिलाने लगे। तभी वाणी अपना मुंह दूसरी तरफ किए हुए ही बोली, हमें सब पहले से पता है, इसलिए बार बार बताने की कोई ज़रूरत नहीं। और ऑफिस में हम सिर्फ बॉस और एम्प्लॉय रहेंगे। मुझे सब पहले से याद है, अगर और कोई बात है तो बताओ। वाणी की ऐसी बातें सुनकर सब उसे हैरानी से देखने लगे, खासकर अमन और सोम, क्योंकि आज तक किसी ने भी आकाश के सामने ऊंची आवाज में बात नहीं की थी और वाणी दोनों आकाश की आवाज से अपने ख्यालों से बाहर आए। आकाश साक्षी और रूही से बोला, अगर तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे पास आ सकती हो। इतना कहकर आकाश वाणी को बिना देखे ऑफिस के लिए निकल गया। वाणी गुस्से में अपना मुंह खोले आकाश को देख रही थी। वाणी फिर खुद से बड़बड़ाकर बोली, डेविल मॉन्स्टर कहीं का, जिसे सुन रूही और साक्षी हंसने लगी। जिसे हंसते देख वाणी उनके ऊपर गुस्सा करते हुए बोली, अपने दांत निकालना बंद करो, नहीं तो इन्हें तोड़कर हाथ में दे दूंगी। जिसे सुन रूही हंसते हुए वाणी के कंधे पर हाथ रखती है और कहती है, ओ मेरी तीखी छुरी, तू जीजू का गुस्सा हम पर क्यों निकाल रही है, क्या उन्होंने कुछ किया? इतना बोलकर रूही वाणी की छेड़ने लगी, जिस पर साक्षी को मजा आ रहा था। दोनों को अपना मजाक उड़ाते देख वाणी बोली, तुम दोनों को तो मैं बाद में देखूंगी, पहले तुम चलो यहाँ से। इतना कहकर तीनों भी एक साथ ऑफिस के लिए निकल गई। वही कार में आकाश अपना लैपटॉप में काम करते हुए सोम से बोला, मैंने तुमसे जो काम कहा था वो हुआ? जिस पर सोम कार चलाते हुए कहता है, हाँ। जिसे सुनकर आकाश गहरी सांस लेकर फिर से लैपटॉप में अपना काम करने लगा। कुछ देर में उनकी कार रघुवंशी कॉरपोरेशन के नीचे खड़ी थी। आकाश का से नीचे उतरा और सीधे अपने केबिन की तरफ चला गया। आकाश को देखते ही सबके होश उड़ चुके थे, क्योंकि आज आकाश का बर्ताव थोड़ा बदला बदला था। बाकी सब भी ऑफिस आ गए। सबके आने के बाद वाणी, साक्षी और रूही भी ऑफिस आती है।
उन्हें वहां देखकर सब एम्प्लॉय खड़े होकर उन्हें ग्रीट करते हैं, लेकिन वही लड़कियां उन्हें जलन भरी नज़रों से देख रही। आखिर उन्होंने उनके सपनों के राजकुमार को उनसे छीन लिया था, लेकिन उनमें से किसी की भी उन्हें कुछ कहने की हिम्मत नहीं हुई। उसके बाद तीनों जाकर वेटिंग रूम में एक साथ बैठी थी, जिन्हें देख सब हैरान थे। आखिर इतनी बड़ी कंपनी की लेडी बॉस मामूली से वेटिंग रूम में बैठी थी। अब सबके बीच में इसी बात को लेकर खुशुर फुसुर होने लगी। तभी उनके पास एक आदमी आता है और वाणी के सामने अपना सर झुका कहता है, मैम आपको सर ने बुलाया है। जिसे सुन वाणी मुस्कुराए और खड़ी होकर जाने लगी, जिसे पीछे से साक्षी और रूही थम्स अप का इशारा करके मुस्कुराती है। आधे घंटे बाद वाणी इंटरव्यू रूम से बाहर निकली। उसके चेहरे पर कोई भी एक्सप्रेशन नहीं थे। वाणी को बाहर आते देख दोनों खड़ी हो गई और वाणी के पास चली गई। साक्षी परेशान होकर वाणी से पूछती है, अंदर की हुआ? जिस पर वाणी बोली, उन्होंने वेट करने को कहा है। जिस पर रूही साक्षी के कंधे पर हाथ रख उससे कहती है, तुम टेंशन मत लो, हमें तुम्हारे ऊपर पूरा भरोसा है। जिसे सुनकर वाणी हल्का सा मुस्कुरा दी। उसके बाद साक्षी और रूही का भी इंटरव्यू होता है। दोनों का ही इंटरव्यू अच्छा गया था। अब उन तीनों को वेट करने का कहकर इंटरव्यूअर एक फाइल अपने हाथ में लेकर वहां से चला गया। आदि के सेवन में वही आदमी जिसने तीनों का इंटरव्यू लिया था वो उस फाइल को लेकर आदि के सामने रखते हुए कहता है, सर ये रही तीनों मैम की सीवी। जिसे आदि और उसके पास बैठा अमन और सोम जल्दी से उठाकर देखने लगे। तीनों ही उनका सीवी देखकर हैरान थे। आदि, अमन और सोम तीनों एक दूसरे को देख रहे थे। तभी आदि बोला, यार उन्हें देखकर लगता नहीं कि वो इतनी इंटेलिजेंट होगी। जिस पर अमन भी अपना सर हाँ में हिलाकर हामी भरता है। कुछ देर सोचने के बाद सोम बोला, तो अब हमें क्या करना चाहिए? जिस पर अमन बोला, इसका फैसला भाई ही करेंगे। इतना बोलकर तीनों खड़े हुए और आकाश के केबिन की तरफ चले गए। वहीं बाहर सबको पता चल गया था कि वाणी और साक्षी यहाँ इंटरव्यू देने आई थी, जिसके बारे में जानकर सब हैरान और कंफ्यूज थे। आखिर इतनी बड़ी कंपनी के सीईओ की वाइफ को जॉब करने का क्या ज़रूरत पड़ गई। कुछ तो वाणी और साक्षी को बेवकूफ़ कह रहे थे तो कुछ इंडिपेंडेंट।
तीनों मीटिंग रूम में बैठी थी तभी वहां का दरवाज़ा खुला, जहां से मीरा अंदर आई। मीरा को देखते ही तीनों के चेहरे खिल उठे। वहीं रूही भागकर जाके मीरा को गले से लगा लेती है। उसके पीछे पीछे वाणी और साक्षी भी मीरा को गले लगा लेती है। मीरा खुश होते हुए बोली, तुम तीनों यहाँ, मतलब हमने जो सुना वो सच था कि तुम तीनों यहाँ जॉब करने वाली हो। जिस पर रूही उदास चेहरा बनाकर बोली, अभी पक्का नहीं हुआ यार, अभी उन खड़ूसों की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। जिसे सुनकर मीरा मुस्कुराए और बोली, कौन बेवकूफ़ होगा जो तुम तीन हीरों को अपने हाथ से जाने देगा। हमें पता है तुम तीनों ने ही अपने अपने डिपार्टमेंट में टॉप किया है। जिसे सुनकर तीनों मुस्कुराने लगी। वहीं आकाश के केबिन में चारों आकाश के केबिन में बैठे थे और आकाश को देख रहे थे। वहीं आकाश किसी गहरी सोच में डूबा था, जिसे देख अमन बोला, भाई अब आप क्या सोच रहे हैं? भाभी और सबने अपना इंटरव्यू अच्छे से पास किया है और उनका सीवी भी देखिए, तो अब क्या प्रॉब्लम है? आकाश वाणी, साक्षी और रूही का सीवी देखता है, जिसमें वाणी ने पूरे राज्य में बिजनेस मैनेजमेंट में टॉप किया था। वहीं साक्षी एक अच्छी फैशन डिजाइनर है और अगर रूही की बात करें तो उसने भी मैनेजमेंट का कोर्स किया था। आकाश बोला, वो सब ठीक है, लेकिन अगर हम उन्हें जॉब पर रखते हैं तो सब यही सोचेंगे कि उन्हें उनकी जॉब उनकी एबिलिटी के बदले नहीं बल्कि पहचान के बदले मिली है। आकाश की बात सुनते ही सब सोच में पड़ गए, क्योंकि कहीं ना कहीं आकाश की बात सच थी। तभी आदि बोला, लेकिन ये हमें और तुझे भी पता है कि वो ये सब डिज़र्व करती है। जिस पर आकाश बोला, ये तुझे पता है, मुझे पता और किसी नहीं। आकाश सीरियस था। तभी कुछ सोचकर आकाश बोला, तीनों को जॉब पर रख लो, लेकिन इंटर्न और तीन महीने में उन्हें सबके सामने अपनी एबिलिटी साबित करनी होगी। आकाश की बात सुनकर तीनों आकाश को घूरने लगे, लेकिन वो चाहकर भी आकाश को कुछ कह नहीं सकते थे। वहीं आकाश किसी गहरी सोच में डूब गया। वहीं वाणी, साक्षी, रूही और मीरा चारों अभी बात कर ही रहे थे कि तभी एक आदमी उनके पास आकर बोला, आप तीनों को जॉब मिल चुकी है। जिसे सुनते ही चारों लड़कियों के चेहरे पर बड़ी वाली मुस्कान आ गई। वो तीनों एक दूसरे को देखकर खुश हो रही थी कि तभी उस आदमी ने आगे कहा, आप तीनों को तीन महीने तक इंटर्न बनकर काम करना होगा।
तीन महीने बाद आपकी परफॉर्मेंस देखकर हमारे सीईओ ये डिसाइड करेंगे कि आपको जॉब मिलेगी या नहीं। ये सब कहते हुए वो आदमी डर से कांप रहा था क्योंकि इसे भी पता था कि वानी और साक्षी कौन थी। उस आदमी के बातें सुनकर वानी और रूही को गुस्सा आ रहा था, जिसे देख उस आदमी के पसीने छूट गए और वो बिना उनकी बात सुने बॉस आपने मुझे कहाँ फंसा दिया से ये कहकर भाग गया। तो आगे की कहानी में क्या होगा, क्या करेगी अब वानी? आखिर आकाश ने ऐसा क्यों किया? क्या आकाश वानी के गुस्से का सामना करके उसे मना पाएगा? वो आदमी डर से कांप रहा था क्योंकि इसे भी पता था कि वानी और साक्षी कौन थी। उस आदमी के बातें सुनकर वानी और रूही को गुस्सा आ रहा था, जिसे देख उस आदमी के पसीने छूट गए और वो बिना उनकी बात सुने बॉस आपने मुझे कहाँ फंसा दिया से ये कहकर भाग गया। वानी और साक्षी सारी बातें जानने के बाद गुस्से में दिख रही थी। वानी और साक्षी सारी बातें जानने के बाद गुस्से में दिख रही थी। वानी को गुस्से में रूही थोड़ा घबरा गई। रूही वानी को समझाते हुए कहती है, देख वानू। रूही के इतना बोलते ही वानी उसे अपना हाथ दिखाकर रोक देती है। वानी बोली, बस अब कोई कुछ नहीं कहेगा। इतना कहकर वानी वेटिंग रूम से चली गई। वानी को जाते देख साक्षी और रूही उसके लिए परेशान होने लगी। वहीं मीरा हैरानी से खड़ी थी। मीरा जाती हुई वानी को देखकर बोली, इसे क्या हुआ? जिस पर रूही कहती है, पता नहीं, सुबह तो सब ठीक था, फिर अचानक से वानी ऐसा बिहेव करने लगी। जिस पर साक्षी बोली, ये गई कहाँ है? जिसे सुनते ही रूही की आंखें बड़ी हो गई। रूही चौंकते हुए बोली, कहीं वो जीजू से लड़ने तो नहीं चली गई? जिसे सुनते ही साक्षी और मीरा भी परेशान हो गई। साक्षी परेशान होकर बोली, ये लड़की भी ना, इसका गुस्सा हमेशा पर रहता है, चल जल्दी से देखकर आते हैं। इतना बोल दोनों वानी के पीछे जाने लगी। वहीं मीरा भी पीछे से आवाज़ लगाते हुए, अरे रुके, हम भी आ रहे हैं, कहते हुए मीरा भी उनके साथ चली गई। वहीं वानी गुस्से में, ये डेविल अपने आप को समझता क्या है, इसे तो आज मैं बताती हूँ, कहते हुए वानी गुस्से में आगे चले जा रही थी। वानी गुस्से में खुद से बड़बड़ा रही थी कि तभी वो अपने सामने से आ रहे शख्स से टकरा गई। वानी टकराने की वजह से संभल नहीं पाए और नीचे गिर गई। वानी दर्द से कराह उठिया। वानी गुस्से में झुंझलाते हुए बोली, अबे अंधे होका, देखकर नहीं चल सकते, कहते हुए वानी अपना सर ऊपर उठाती है।
जहां देखते ही उसकी बोलती बंद हो जाती है। वाणी के सामने एक हैंडसम आदमी खड़ा था, जो मुस्कुरा रहा था, जिसे मुस्कुराते देख वाणी को और गुस्सा आ रहा था। इससे पहले वाणी कुछ कहती, उस आदमी ने वाणी की तरफ अपना हाथ बढ़ा दिया। वाणी एक नज़र अपने सामने खड़े शख्स को देखती है, फिर गुस्से में उसके हाथ को झटक कर खुद से खड़ी होते हुए बोलती है, एक तो पहले खुद गिराओ और फिर उठाने के बहाने लड़की का हाथ पकड़ लो। वाणी की बातें सुनते ही उस आदमी की आंखें छोटी हो गई। वो वाणी को देखते हुए बोला, तुमने मुझसे कुछ कहा बेबी? उस आदमी ने बेबी अपने मन में कहा था, जिसे सुन वाणी अपने चेहरे पर जबरदस्ती वाली मुस्कान लाकर कहती है, यहाँ तुम्हारे अलावा कोई दिख रहा है? जिस पर वो अपने चारों तरफ सर घुमाकर देखता है। पूरा कॉरिडोर खाली था, जिसे देख उस आदमी ने फिर वाणी की तरफ देखकर उसकी फिक्र करते हुए कहा, क्या तुम ठीक हो? वाणी झल्लाते हुए बोली, तुमसे मतलब, चुपचाप अपने काम से काम रखो और हटो मेरे रास्ते से। इतना कहकर वाणी जैसे ही आगे जाने को हुई, उस आदमी ने वाणी का हाथ पकड़ लिया और गुस्से में बोला, मैं कब से तुम्हारे साथ प्यार से पेश आ रहा हूँ, लेकिन तुम हो कि बिना बात के ही किसी दूसरे का गुस्सा मुझ पर उतारे जा रही हो। उस आदमी की बात सुनकर वाणी सोच में पड़ गई। कुछ देर की खामोशी के बाद वाणी उस आदमी से अपना हाथ छुड़ाते हुए कहती है, अब अगर तुम्हारा प्रवचन हो गया तो छोड़ो मेरा हाथ। इतना बोल वाणी अपना हाथ छुड़ाती है और वहां से आकाश के केबिन की तरफ जाने लगती है। वही खड़ा आदमी पीछे से वाणी को देखकर मुस्कुरा रहा था। उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कान थी। वो वाणी को देखते हुए खुद से बोला, आखिर तुम मुझे मिल ही गई बेबी। इतना कहकर वो मुस्कुराते हुए आगे की तरफ बढ़ गया। वहीं वाणी आकाश के सेबन में जाती है। पूरा सेबन खाली था, जिसे देख वाणी पूरे सेबन में अपनी नज़रें घुमाकर आकाश को ढूंढती है, लेकिन उसे वो नहीं सिखाता। तभी वाणी सोचते हुए बोली, ये डेविल का बच्चा कहाँ गया? आज तो मैं इससे बात करके रहूंगी। खुद से इतना बोलकर वाणी सेबन से बाहर निकल गई। वहीं दूसरी तरफ मीटिंग रूम में कमरे में सन्नाटा छाया था। आकाश, अमन, आदि और सोम चारों गुस्से से अपने सामने बैठे आदमी को घूर रहे थे। पूरे कमरे का माहौल अब गर्म हो चुका था। तभी चुप्पी को तोड़ते हुए अमन गुस्से में अपने सामने बैठे शख्स से कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की?
जिस पर उस आदमी ने हंसते हुए कहा, तुम मजाक अच्छा कर लेते हो। कहते हुए वो सीरियस हो गया और गुस्से में आगे बोला, मुझे कोई नहीं है यहाँ आने का, लेकिन दुबई कंट्रैक्ट हमें मिलकर करना है, जिसके लिए मुझे यहाँ आना पड़ा। सब उसकी बात सुन रहे थे। अमन आगे कुछ कहने वाला होता है कि आकाश उसे शांत रहने का इशारा करता है, जिसे देख अमन अपना गुस्सा दबा कर रह जाता है। तभी आकाश अपनी कोल्ड आवाज में बोला, मैं शांत हूँ, इसका मतलब तुम ये मत समझना कि तुम कुछ भी करोगे। जिसे सुन आकाश के सामने बैठे शख्स के चेहरे पर कुटिल मुस्कान आ गई, लेकिन वो जल्दी ही अपनी मुस्कान को छुपा लेता है। आकाश और उसके सामने बैठा शख्स दोनों एक दूसरे को खा जाने वाली नज़रों से घूर रहे थे, जिसे देख आकाश के सामने बैठा शख्स आकाश को देखते हुए गाना गाने लगा, इस प्यार से मेरी तरफ ना देखो प्यार हो जाएगा। उसकी बातें सुनकर वहां सबको गुस्सा आ रहा था। तभी आकाश गुस्से में बोला, अगर तुम्हारा हो गया हो तो अब चुपचाप निकल जाओ यहाँ से। आकाश को गुस्से में देख उसके सामने बैठा शख्स डरने नाटक करते हुए बोला, सॉरी सॉरी सॉरी, अगर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो। आकाश उसे खा जाने वाली नज़रों से घूर रहा था, जिसे देख आकाश के सामने बैठा आदमी अचानक से हंसने लगा। उस आदमी ने हंसते हुए कहा, ठीक है ठीक है, मैं जाता हूँ यहाँ से। कहते हुए वो कुर्सी से खड़ा हुआ और आकाश की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए बोला, वैसे भी अब तो मेरा यहाँ आना जाना लगा ही रहेगा। इतना बोलकर वो आदमी अपने असिस्टेंट के साथ मीटिंग रूम से बाहर निकल गया। उसके जाते देव खड़ा हुआ और गुस्से में चिल्लाकर बोला, भाई आपने उस कमीने को ऐसे ही क्यों जाने दिया? उस कमीने रोहन की इतनी हिम्मत, हमारी ही कंपनी में आकर हमारा ही मजाक उड़ाकर चला गया। आदि गुस्से में बोले जा रहा था। वहीं आकाश उसकी बातें सुन रहा था, जिसके चेहरे पर कोई भी एक्सप्रेशन नहीं थे, जिससे ये समझ पाना मुश्किल था कि आखिर उसके दिमाग में चल क्या रहा था। आकाश को शांत देख आदि बोला, आकाश कुछ बोल यार। जिस पर आकाश अपनी कुर्सी से सर टिकाकर बैठते हुए बोला, हर कुत्ते का दिन आता है और आज उसका दिन है। आकाश की बातें उन्हें समझ नहीं आ रही थी। तीनों हैरानी भरे भाव से आकाश की देख रहे थे। वहीं आकाश रिलैक्स दिख रहा था, जैसे उसे किसी बात की चिंता ही ना हो। वहीं बाहर का में रोहन अपने चेहरे पर शैतानी मुस्कान लिए बैठा था। उसकी मुस्कान पर उसकी जीत साफ झलक रही थी, जिसे देख रोहन का असिस्टेंट उसकी चापलूसी करते हुए बोला, बॉस आखिर आप जीत ही गए।
आपने उस आकाश रघुवंशी को हरा ही दिया। दुबई प्रोजेक्ट में आपकी पार्टनरशिप की बात से वो गुस्से से बौखला चुका होगा। जिस पर रोहन कुछ सोचते हुए बोला, ये सब जितना आसान दिख रहा है उतना है नहीं। वो अभी शांत है, इसका मतलब उसके दिमाग में जरूर कुछ ना कुछ चल रहा होगा। आकाश रघुवंशी को हल्के में लेना हमारे लिए नुकसान साबित हो सकता है। रोहन बोला, उस पर नज़र रखो, मुझे उसकी हर एक खबर चाहिए। जिस पर रोहन का असिस्टेंट अपना सर हाँ में हिलाकर बोला, ओक बॉस। वहीं रोहन अपने मन में, मुझे पता है आकाश तू इतनी आसानी से हार नहीं मानेगा, अब बस मुझे ये देखना है आखिर तू करता क्या है। वही आकाश अपने मन में, रोहन कापड़िया तूने एक मुझसे से उलझकर अच्छा नहीं किया, इसकी कीमत तुझे बहुत जल्द चुकानी पड़ेगी। वहीं रोहन की कामें। रोहन कार की शीट से अपना सर टिकाकर बैठ गया। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी। रोहन मुस्कुराते हुए अपने मन में बोला, अब बस कुछ दिन की दूरी और फिर हम एक होंगे। वहीं दूसरी तरफ वाणी को जब आकाश नहीं मिला तो वो गुस्से में पैलेस वापस आ गई। उसके पीछे पीछे साक्षी और रूही भी वापस आ चुकी थी। साक्षी और रूही हॉल में पहुंचकर वहां काम कर रहे एक नौकर को अपने पास बुलाकर उससे पूछती है, वाणी कहाँ है? नौकर अपना सर झुकाकर बोला, मैम जिम की तरफ गई है। जिसे सुन साक्षी और रूही हैरान होकर एक दूसरे को देखने लगी। रूही नौकर को जाने का इशारा करके साक्षी से बोली, अब पता नहीं ये लड़की क्या करने वाली है। पैलेस में ही आकाश और सबके लिए एक पर्सनल जिम था। रूही और साक्षी वहां पहुंची। अपने सामने का नज़ारा देखकर उनकी आंखें खुली रह गई। वो वाणी को एक टक देखे जा रही थी। वहीं वाणी सबसे बेखबर होकर गुस्से में पंचिंग बैग पर पंच किए जा रही थी। वाणी ने इस समय लवर और शर्ट पहन रखा था। वाणी पूरी पसीने से भीग चुकी थी, लेकिन फिर भी उसका गुस्सा अभी कम नहीं हुआ था। वाणी पंचिंग बैग को मारे जा रही थी। वाणी को देखते हुए साक्षी रूही से कहती है, यार मुझे ना लगता है पुरानी वानू वापस आ चुकी है। जिस पर रूही भी वाणी की तरफ देखते हुए अपना सर हाँ में हिलाते हुए कहती है, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है। वैसे वो इतनी गुस्सा है किस बात पर? जिस पर साक्षी बोली, ये तो वही जाने, फिलहाल चलकर उसे रोके। रूही बोली, ना बाबा ना, ये काम मुझसे नहीं होगा, देख नहीं रही तू वो कितने ज़्यादा गुस्से में है। कुछ सोचकर साक्षी बोली, एक काम कर, उसे हम उसके हाल पर छोड़ देते हैं, जब उसका गुस्सा कम होगा वो खुद ही ठीक हो जाएगी।
इतना बोल दोनों जिम से बाहर चली गई। शाम को वाणी अपने कमरे में थी। वहीं साक्षी और रूही नीचे हॉल में सबके आने का वेट कर रही थी। सबके आने पर साक्षी नौकर से कहकर सबके लिए पानी लाने का कहती है। अमन, आदि और सोम चारों के चेहरे पर परेशानी दिख रही थी, जिसे देख साक्षी आदि से बोली, भैया क्या हुआ, आप सब इतने परेशान क्यों हैं? जिस पर आदि पानी पीते हुए बोला, कुछ नहीं, बस एक प्रोजेक्ट को लेकर थोड़ी प्रॉब्लम चल रही है। जिस पर साक्षी बोली, क्या हम इसमें आपकी कोई मदद कर सकते हैं? अमन बोला, नहीं, हम इसे संभाल लेंगे। अमन फिर चारों तरफ अपनी नज़रें घुमाकर वाणी को ढूंढते हुए कहता है, भाभी कहाँ गई, दिख नहीं रही, सब ठीक तो है ना? अमन की बात सुनते ही आकाश, जो इस समय अपने फ़ोन पर कुछ मेल चेक कर रहा था, उसका ध्यान उनकी बातों पर चला गया। वहीं अमन की बात पर साक्षी बोली, उदास होकर बोली, पता नहीं वो जब से ऑफिस से आई है अपने कमरे में ही है। कुछ देर की खामोशी के बाद साक्षी आगे बोली, मुझे लगता है वो किसी बात को लेकर गुस्सा है, क्योंकि वो सुबह से ही अजीब सा बर्ताव कर रही है। साक्षी की बात सुनते ही आकाश को वाणी का सुबह उससे नाराज होना याद आ गया। आकाश चुपचाप खड़ा हुआ और कमरे की तरफ जाने लगा, जिसे सब देख थे। आकाश के जाने के बाद आदि साक्षी से बोला, तो कल से आप तीनों ऑफिस ज्वाइन कर रही है? जिस पर साक्षी मुस्कुराकर बोली, हूँ। तभी रूही बोली, लेकिन हमारा काम क्या होगा? अमन बोला, आप लोग तीन महीने तक इंटर्न ही रहेंगी, इसलिए आपको अपने सीनियर को असिस्ट करना होगा और आपको कुछ टास्क मिलेंगे जिनसे आप अपनी काबिलियत साबित कर सके। उसी के बेसिस पर आप लोग को वहाँ परमानेंटली जॉब मिलेगी। जिसे सुन दोनों अपना सर हाँ में हिलाती है। कुछ देर शांत रहने के बाद अमन धीमे से रूही के कान में बोला, वैसे क्या तुम्हें पता है कि भाभी किस लिए गुस्सा है? जिस पर रूही मासूम चेहरा बना अपना सर ना में हिलाने लगी, जिसे देख अमन उदास हो गया। सोम अभी भी शांत बैठा था। सोम को खोया देख साक्षी उससे बोली, सोम भैया आपको क्या हुआ? साक्षी की आवाज़ से सोम अपने होश में आता है। सोम साक्षी को देखकर अपना सर ना में हिलाते हुए, कुछ नहीं, बस ऐसे ही। फिर खड़ा हुआ और कुछ काम का बहाना बनाकर अपने कमरे में चला गया। अपने कमरे में पहुंचकर सोम किसी को कॉल करता है। तभी दूसरी तरफ से आवाज़ आई, यस सर। सोम बोला, कुछ पता चला तारांकन? जिस पर कॉल के दूसरी तरफ वाला आदमी बोला, नहीं सर, लेकिन हम पता कर रहे हैं।
जिस पर सोम गुस्सा में चिल्लाते हुए बोला, कल सुबह तक का टाइम है तुम्हारे पास, अगर तुम अपना काम नहीं कर पाए तो याद रखना। सोम की धमकी सुनकर फोन के दूसरी तरफ का आदमी डर गया। उसने कहा, ऑक्सर इतना कहते ही कॉल कट गया। सोम खुद से बोला, जब तक मैं हूँ तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता। तो आगे की कहानी में क्या होगा? आखिर वाणी किससे टकराई थी और आकाश रोहन को क्यों बर्दाश्त कर रहा है? आखिर क्या है उसके पीछे का राज? सोम किसके बारे में पता लगा रहा है? कल सुबह तक का टाइम है तुम्हारे पास, अगर तुम अपना काम नहीं कर पाए तो याद रखना। सोम की धमकी सुनकर फोन के दूसरी तरफ का आदमी डर गया। उसने कहा, ऑक्सर इतना कहते ही कॉल कट गया। सोम खुद से बोला, जब तक मैं हूँ तुम्हें कोई कुछ नहीं कर सकता। सोम के चेहरे के भाव गंभीर थे। वहीं दूसरी तरफ आकाश ने जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खोला, वो अंदर के हाल देखकर हैरान रह गया। उसकी आंखें पूरे कमरे में चारों तरफ घूमने लगी। पूरे कमरे में वाणी के कपड़े फैले थे, जिसे देख आकाश समझ गया कि वाणी उससे गुस्सा है। आकाश कमरे में अंदर आते हुए पूरा कमरा देख रहा था। कमरे को देखते हुए आकाश ने कहा, इस लड़की ने कमरे का क्या हाल बना दिया है। आकाश फिर वाणी को आवाज़ लगाते हुए, जान जान कहाँ हो तुम? आकाश बाथरूम में जाकर देखता है, लेकिन उसे वाणी कहीं नहीं मिलती। अब आकाश परेशान होने लगा था। आकाश बाथरूम से बाहर आकर बालकनी में जाता है, जहां उसे वाणी झूले में बैठी दिखी। वाणी को देख आकाश को सुकून मिलता है। उसके बाद आकाश वाणी की तरफ बढ़ते हुए, तुमने ये कमरे का क्या हाल बना दिया है? आकाश की आवाज़ सुनकर वाणी एक नज़र उसकी तरफ देखती है। उसके बाद वो फिर से अपने हाथ में पकड़ी बुक को पढ़ने लगती है। वाणी आकाश को इग्नोर कर रही थी, जिसे देख आकाश अपने मन में बोला, अरे यार ये लड़की भी ना, अगर गुस्सा होना भी है तो कम से कम एक कारण बता कर तो हो। आकाश आगे बढ़ते हुए वाणी के सामने खड़ा हो गया। आकाश वाणी के हाथ से बुक लेते हुए कहता है, मैंने तुमसे कुछ पूछा है। आकाश की आवाज़ थोड़ी ऊंची थी, जिसे सुनते ही वाणी भी गुस्से में खड़ी हुई और बिना आकाश के सवाल का जवाब दिए कमरे में चली गई। अब आकाश को गुस्सा आ रहा था। आकाश लंबी सांसें लेकर अपने गुस्से को कंट्रोल करता है। आकाश वाणी के पीछे जाते हुए, क्या हुआ अब बताओगी भी कुछ? मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ। वाणी बिना आकाश की तरफ देखे बोली, मैं आपके किसी भी सवाल का जवाब देना जरूरी नहीं समझती।
इतना कहकर वाणी कमरे से बाहर चली गई। वही आकाश हैरान खड़ा वाणी को जाते हुए देख रहा था। आज खुद से बोला, इस लड़की का मैं क्या करूं? आकाश क्लोथ्स रूम में जाकर अपने कपड़े बदलता है। कपड़े बदलने के बाद आकाश नीचे हॉल में आ गया, जहां अमन और आदि पहले से बैठे थे। आकाश नीचे आकर उनके साथ बैठते हुए, सोम कहाँ है? आकाश की नज़र किचन की तरफ थी। तभी आकाश के दिल की बात समझते हुए अमन बोला, भाभी किचन में है। अमन की बात सुनते ही आकाश किचन के दरवाजे से अपनी नज़र हटाते हुए कहता है, मैंने सोम के बारे में पूछा है। आकाश की आवाज़ से उसका झूठ साफ समझ आ रहा था। जिस पर अमन बोला, ब्रो मैं समझ सकता हूँ आपकी भावनाओं को। अमन अभी ये बोल ही रहा था कि तभी उसे अपने ऊपर किसी की नज़रों को एहसास होता है। सामने बैठे आकाश की तरफ देखते ही अमन की बोलती बंद हो गई। आकाश उसे खा जाने वाली नज़रों से देख रहा था। तभी अमन डरते हुए, मैं मैं तो मजाक कर रहा था। तभी आदि बोला, जब तुझे इतना डर लगता ही है तो मजाक क्यों करता है? अभी तीनों की बातें चल ही रही थी कि तभी सोम भी उनके साथ आकर बैठ गया। सोम परेशान दिख रहा था। सोम को परेशान देख आदि सोम से पूछता है, Som everything thing is fine? Som बोला, हूँ। तभी किचन से साक्षी की आवाज़ आई, डिनर रेडी है। कुछ ही देर में सब डाइनिंग टेबल पर बैठे थे। वाणी बिल्कुल शांत बैठी थी। वहीं आकाश चोर नजरों से वाणी को देख रहा था। तभी खामोशी को तोड़ते हुए आदि बोला, तो कल से आप सब ऑफिस ज्वाइन कर रही है? जिस पर रूही कहती है, हाँ। तभी वाणी बीच में बोली नहीं। वाणी के मुंह से ना सुनते ही आकाश का खाना उसके गले में अटक गया। वही सब वाणी को आंखें फाड़े देख रहे थे। सबको अपनी तरफ देखते देख वाणी कहती है, आप सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं? तभी अमन बोला, भाभी क्या आप ऑफिस ज्वाइन नहीं कर रही? जिस पर वाणी कुछ नहीं बोलती। वाणी को शांत देख साक्षी बोली, वाणी बोलो कुछ। साक्षी के चेहरे पर चिंता और परेशानी के भाव थे। वहीं आकाश भी वाणी को देख रहा था। तभी वाणी बोली, हमने दूसरी कंपनी में जॉब इंटरव्यू के लिए अप्लाई किया है और कल उसका इंटरव्यू है। वाणी सब कुछ आराम से बोल रही थी। तभी आदि बोला, भाभी आपको कोई प्रॉब्लम है क्या वहाँ? क्या किसी से आपसे कुछ कहा? कहते हुए आदि की नज़रें आकाश की तरफ चली गई। आदि को खुद को घूरते देख आकाश अपनी कड़क आवाज में बोला, तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो?
जिस पर आदि बिना कुछ बोले वानी की तरफ देखने लगा। सब वानी के लिए परेशान हो रहे थे। तभी वानी बोली, वो बस ऐसे ही, अगर मैं वहाँ जॉब करूँगी तो सब यही सोचेंगे कि मुझे ये जॉब मेरी रिसोर्स की वजह से मिली है। अमन बोला, अरे लोगों का तो काम ही होता है कहना, इसके लिए आप उतनी चिंता मत करो। वानी कुछ बोलती कि तभी बीच में आकाश बोला, कॉन्ट्रैक्ट साइन हो चुका है, अब तुम तीन महीने तक उसे नहीं छोड़ सकती। और रही बात सोर्सेज की, तुम भी वहाँ सभी एम्प्लॉय की तरह ही काम करोगी। वानी चुपचाप आकाश की बातें सुन रही थी। तभी साक्षी वानी को समझाते हुए बोली, भैया सही बोल रहे हैं वानू, और वैसे भी हम अपने काबिलियत से साबित कर ही देंगे कि हम भी काम करने लायक है। वानी साक्षी को देखने लगी। तभी रूही बोली, हाँ साक्षी सही बोल रही है, और अगर तुम वहाँ नहीं रही तो फिर हमारा टाइम पास कैसे होगा, और मेरे साथ लड़कों को कौन ताड़ेगा। रूही की बात सुनते ही सब रूही को घूरने लगे। सबको अपनी तरफ घूरते देख रूही अपने होठों को दांत से काट लेती है। वहीं टेबल के नीचे से साक्षी रूही के पैर पर मारती है, जिससे रूही की आह निकल गई। तभी रूही जबरदस्ती हंसते हुए बोली, मैं मैं तो मजाक कर रही थी। वहीं आकाश अब वानी को घूर रहा था, जिसे देख वानी अपने हाथ से अपना चेहरा छुपाने की कोशिश करने लगी। वानी गुस्से में खुद से बड़बड़ाई, ये गधी खुद तो मारेगी ही, साथ में मुझे भी मरवाएगी। तभी आदि बोला, तुम्हें शर्म नहीं आती अपने होने वाले पति को छोड़ किसी दूसरे लड़कों को ताड़ते हुए। जिस पर रूही बोली, होने वाले हो, अभी हुए नहीं, और जब तक सिंगल है तब तक सब अपने है कहते हुए रूही के चेहरे पर बड़ी वाली मुस्कान थी। वो अपने दिमाग में हैंडसम लड़कों को इमेजिन जो कर रही थी। तभी साक्षी धीमी आवाज में रूही से बोली, रूहू ये कुछ ज़्यादा नहीं हो गया? जिस पर रूही बोली, अरे ज़्यादा कहाँ, ये तो कम है। तुम्हें याद है जब हम तीनों कॉलेज के फर्स्ट ईयर में थे, तब तीनों साथ में मिलकर कितने लड़कों को ताड़ा करते थे, और सबसे बड़ी वाली तो वानू थी, क्योंकि हर लड़का उसके बिना कहे ही उसे अपना नंबर दे जाता था। रूही की बातें सुनकर वानी के चेहरे के एक्सप्रेशन बदलने लगे थे। तभी रूही आगे बोली, आपको पता है जीजू, पूरा कॉलेज वानी का दीवाना था, इससे बात करने के चक्कर में लड़कों में लड़ाई तक हो जाती थी।
वहीं वानी अपने मन में बोली, ऐसी दोस्त भगवान दुश्मन को भी ना दे। कहते हुए वानी का चेहरा रोने जैसा हो गया था। तभी रूही आगे बोली, आपको पता है, हमने कई बार उनकी पॉकेट मनी से शॉपिंग तक की थी और किसी को इस बारे में पता भी नहीं चलता था। अरे हमारी वानी तो एक नंबर की प्ले गर्ल थी, जो किसी से फ्लर्ट करने लगती थी। अब तो वानी के चेहरे का रंग ही उड़ चुका था। वहीं आकाश वानी को घूर कर देख रहा था जैसे उसे अभी कच्चा चबा जाएगा। वानी का चेहरा रोने जैसे हो गया था जैसे वो अभी रो ही देगी। तभी वानी रूही को आंख दिखाते हुए बोली, रूहू तू आजकल कुछ ज़्यादा नहीं बोलने लगी है। वानी को गुस्से में देख रूही सोच में पड़ गई। रूही सोचते हुए अपने मन में, मैंने ऐसा क्या बोल दिया जो सब मुझे ऐसे घूर रहे हैं। रूही ये सब सोच ही रही थी कि तभी उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। अब रूही अपनी आंखें मींच लेती है। रूही का चेहरा देखने लायक था। रूही अपने मन में बोली, रूही तेरा बड़बोलापन एक दिन तुझे पिटवा कर ही मानेगा। रूही धीमे से अपनी आंखें खोलती है तो पाती है कि सब उसे ही देख रहे थे। तभी रूही कुर्सी से खड़ी होते हुए बोली, मेरा खाना हो गया, अब मैं सोने जा रही हूँ। रूही ने एक ही सांस में सब बोल दिया था। इतना बोलकर रूही बिना पीछे पलटे सीधा सीढ़ियों से ऊपर की तरफ भाग गई। वहीं आदि को रूही की हरकत पर गुस्सा आने के बजाय हंसी आ रही थी। रूही के जाने के बाद अब सबकी नज़र वानी पर थी। सबको अपनी तरफ देखते देख वानी थोड़े गुस्से में बोली, आप सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे हैं जैसे मैंने किसी का मुर्दर कर दिया हो। लेकिन अभी भी सब वानी को देख रहे थे, खासकर आकाश। अब आनी के दिल की धड़कनें बढ़ने लगी थी, जिन्हें वो संभालने की कोशिश कर रही थी। तभी वानी खड़ी हुई और जाते हुए बोली, हमारा खाना हो गया है। वानी को ऑकवर्ड फील हो रहा था। उसका बस चलता तो वो जमीन में गड्ढा खोदकर खुद उसमें घुस जाती, लेकिन अफसोस वो ऐसा कर नहीं सकती थी। इसलिए वानी चुपचाप अपने कमरे की तरफ चली गई। दोनों के जाने के बाद साक्षी भी धीमे से खड़ी हुई और बहाना बनाकर चली गई। अब चारों लड़के डाइनिंग टेबल पर बैठे थे, जो एक दूसरे का चेहरा देखकर सिचुएशन को समझने को कोशिश कर रहे थे। तभी अमन हैरानी भरे भाव से बोला, ये तीनों ऐसे चली क्यों गई?
अमन की बात सुनकर आदि ने अपना सर पीट लिया। वहीं सोम उसे ऐसे देख रहा था जैसे वो इंसान न होकर कोई गधा हो। सोम अमन को देखते हुए अपने मन में ये पक्का आकाश का भाई ही है ना, या फिर हॉस्पिटल में बदलकर कोई दूसरा आ गया था। सोम ऐसा अमन की बातें सुनकर सोच रहा था क्योंकि वो आकाश के बिल्कुल उलट था। तभी आकाश बोला, अपना छोटा सा दिमाग ज़्यादा चलाने की ज़रूरत नहीं, चुपचाप से खाना खाओ। आकाश की बात सुनकर अमन का मुंह बन गया। अमन खाना खाते हुए बोला, पता नहीं सब मुझे ही क्यों डांटते रहते हैं। वहीं आकाश के गले से एक निवाला भी नीचे नहीं जा रहा था। रूही की बातें उसके कान में गूंज रही थी। सोम तो सबके मजे ले रहा था। उसे इस बात की तसल्ली थी कि उसकी मीरा ऐसी नहीं थी। यही सोचकर सोम खुश था। खाना खाने के बाद सब अपने अपने कमरे की तरफ चली गए। आकाश तेजी से अपने कमरे की तरफ बढ़ रहा था, जैसे उसकी कोई ट्रेन छूटने वाली हो। आकाश जैसे ही कमरे कमरे का दरवाज़ा खोलता है से का नज़ारा देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है। तो आगे की कहानी में क्या होने वाला है? क्या आकाश वाणी को मनाएगा या फिर उसकी क्लास लेगा? वाणी अब क्या करने वाली है? और आकाश ने कमरे में ऐसा क्या देखा जिसे देखकर उसकी आंखें फटी रह गई? Audio by Sakil J X zero seven. अकड़ू, खड़ूस, डेविल और वाणी की बजी बैंड। खाना खाने के बाद सब अपने अपने कमरे की तरफ चली गए। आकाश तेजी से अपने कमरे की तरफ बढ़ रहा था, जैसे उसकी कोई ट्रेन छूटने वाली हो। आकाश जैसे ही कमरे कमरे का दरवाज़ा खोलता है से का नज़ारा देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है, क्योंकि पूरा कमरा साफ हो चुका था, जिसे देख आकाश सोच में पड़ गया, आखिर कमरे की किसने साफ किया। तभी आकाश की नज़र सोफे पर लेटी वाणी पर गई, जिसे देखते ही आकाश की आंखें छोटी हो गई। आकाश देखता है वाणी ने खुद की पूरी तरफ कंबल से लपेट रखा था, उसका सर तक बाहर नहीं था और वो सोने का नाटक कर थी। जैसे ही आकाश कमरे में आया था वाणी के दिल की धड़कनें बढ़ने लगी थी। वो कसके अपनी आंखें बंद किए हुए लेटी थी। वाणी को देखते हुए आकाश के चेहरे पर ईवल स्माइल आ गई। आकाश जाकर वाणी के सर के पास खड़ा हो गया, जिसको महसूस करते ही वाणी के दिल की धड़कनें बढ़ने लगी। कहाँ वाणी आकाश से गुस्सा था और उसे परेशान करने का सोच रही थी, लेकिन रूही के बड़बोलेपन के कारण सारी बाजी ही पलट गई।
वाणी का मन रोने का हो रहा था। तभी आकाश की आवाज़ उसके कानों में पड़ी, जान क्या तुम सो गई? आकाश की आवाज़ सुनकर भी वाणी ने कोई जवाब नहीं दिया। तभी आकाश आगे बोला, तुम अपनी सजा लिए बिना कैसे सो सकती हो? कहते हुए वो ब्लैंकेट के ऊपर से वाणी के ऊपर हाथ फिराने लगा। अब वाणी की साँसें उसके गले में अटक चुकी थी। तभी आकाश वाणी को सुनाते हुए बोला, तुम ऐसे नहीं सो सकती, पहले तुम्हें मेरे सवालों का जवाब देना होगा। वहीं वाणी मन ही मन रूही को गालियां दे रही थी। वाणी अपने मन में रूही के बच्ची ये सब तेरी वजह से हो रहा है, तू मिल मुझे फिर मैं बताती हूँ। तभी उसे एहसास हुआ कि वो हवा में तैर रही थी। आकाश वाणी को कंबल में लिपटे हुए ही अपनी बाहों में उठाकर उसे बेड पर ले जाकर लेटा देता है। आकाश की इस हरकत से वाणी डर गए। वाणी अपने मन में ये डेविल मेरे साथ क्या करने वाला है, वाणी ये सोच ही रही थी। तभी उसे अपने ऊपर आकाश का भारी हाथ का एहसास हुआ। आकाश ने वाणी को कसके गले से लगा था। वाणी समझ नहीं पा रही थी कि आकाश आखिर आकाश करने का क्या वाला था। तभी आकाश की वाणी के सर से ब्लैंकेट को हटाने लगता है, जिसके एहसास होते ही वाणी सोने की एक्टिंग करने लगती है। अब वाणी को देखकर आकाश को हंसी आ रही थी। आकाश वाणी के बालों से खेलते हुए अपने मन में, तुमने आज मुझे बहुत परेशान किया है, उसका बदला तो मैं तुमसे लेकर रहूंगा। यही सोचते हुए आकाश वाणी के होठों पर अपनी उंगली फिराते हुए कहता है, बहुत दिनों बाद आज मौका मिला है, इसे तो अपने हाथ से जाने नहीं दूंगा। आकाश की बात सुनते ही वाणी घबरा गई। वहीं आकाश अपनी आंखें बंद करके वाणी की होठों की तरफ झुका, जिसे वाणी अपनी आधी आंखें खोले देख रही थी। आकाश वाणी के होठों को छूने ही वाला था कि तभी वाणी आकाश को धक्का देकर बैठते हुए खुद को ब्लैंकेट से कवर करती हुई कहती है, तुम घटिया इंसान, तुम्हें शर्म नहीं आती, सोती हुई लड़की का फायदा उठाते हुए। वाणी की बातें सुनकर आकाश को मन ही मन हंसी आ रही थी, लेकिन अपनी हंसी को छुपाकर आकाश बिना किसी एक्सप्रेशन के वाणी की तरफ घूर कर देखता है। आकाश ने वाणी को घूरते हुए कहा, तुम तो सो गई थी ना। आकाश को खुद को घूरते देख वाणी अपने मन में बोली, ले वाणी तू खुद अपने जाल में फंस गई, अब क्या करेगी, सोच कुछ जल्दी से। वाणी के बदले भाव को देख आकाश मुस्कुरा दिया। तभी वाणी अपनी सफाई देते हुए बोली, वो वो मैं सोफे पर सो रही थी, तभी मैंने सपने में देखा कोई राक्षस मुझे हवा में उड़ा रहा था और डर से मेरी नींद खुल गई और मैंने राक्षस समझकर तुम्हें धक्का दे दिया।
कहते हुए वाणी ने अपना मासूम सा चेहरा बना लिया, जिसे देख आकाश बोला, क्या मैं तुम्हें राक्षस दिखता हूँ? कहते हुए आकाश वाणी को पकड़कर अपने बिल्कुल करीब खींच लेता है। अब आकाश की गर्म साँसें वाणी को अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। दोनों एक दूसरे की आंखों में देख रहे थे। तभी आकाश की आवाज़ आई, तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया, क्या मैं तुम्हें राक्षस दिखता हूँ? जिस पर वाणी हकलाते हुए बोली, हाँ नहीं नहीं, मेरा मतलब तुम तो बहुत अच्छे हो और बहुत हैंडसम भी, तो तुम राक्षस की हो सकते हो। वाणी आकाश से बचने के लिए उसकी चापलूसी कर रही थी। तभी आकाश वाणी को अपने और करीब करते हुए अपनी मदहोश करने वाली आवाज़ में बोला, और कैसा लगता हूँ मैं? जिस पर वाणी अपना मुंह बनाते हुए अपने मन में बोली, अकड़ू, खड़ूस और डेविल। वाणी को कुछ न बोलते देख आकाश उसके गाल पर किस करते हुए कहता है, जान तुमने मुझे राक्षस कहा, तो अब इसकी सजा तो तुम्हें मिलेगी ही। जिसे सुनते ही वाणी आकाश के ऊपर गुस्सा करते हुए बोली, अरे ये कैसी बात हुई, कहा ना मैंने वो सब मैंने सपने में देखा था। तभी आकाश बोला, ठीक है, इसकी सजा तुम्हें नहीं देता, लेकिन उसका क्या जो अभी अभी नीचे हुआ उसके बारे में तुम क्या कहोगी? वाणी अनजान बनते हुए बोली, आप किस बारे में बात कर रहे हैं? जिसे सुन आकाश वाणी को घूरने लगा। तो वाणी बोली, हाँ हाँ याद आया, वो जो रूही ने नीचे कहा था। अरे वो तो ऐसे ही कॉलेज में हम मस्ती कहते कहते वाणी रुक गई। तभी उसकी नज़र आकाश की तरफ गई जो उसे हो घूरे जा रहा था। आकाश को खुद को ऐसे घूरते देख वाणी थोड़ा डर गई। इससे पहले वाणी वहां से भाग पाती, आकाश उसे पकड़कर बेड पर गिरा देता है और खुद उसके ऊपर आते हुए कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई किसी दूसरे आदमी को देखने की? अक्षत की बात सुनते ही वाणी हैरानी से उसे देखने लगी। वाणी अपने मन में बोली, अरे अब ये कैसी बात हुई, क्या अब हम लड़कियों के लिए लड़कों को देखना भी बेन है? वाणी आकाश को समझते हुए बोली, वो सब तो शादी के पहले था, और इसमें बड़ी बात क्या है, शादी के पहले हर लड़की और लड़का यही करता है। वाणी की बात पर अब आकाश को गुस्सा आ रहा था। आकाश सोचते हुए बोला, मुझे किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर मैंने तुम्हें किसी लड़के से बात करते हुए या उसे ताड़ते हुए देखा तो तुम सोच भी नहीं सकती मैं क्या करूँगा।
जिसे सुन वानी डर गई। वो आकाश को समझाते हुए कहती है, बेबी वो सब शादी के पहले था, अब जब मुझे इतना हैंडसम पति मिला है तो मैं किसी और को क्यों देखूंगी। कहते हुए वानी ने आकाश के गले में अपनी बाहें डाल दी। आकाश वानी को देख ही रहा था, तभी वानी आगे बोली, हाँ अगर किसी दिन तुमसे ज़्यादा हैंडसम आदमी मुझे दिखा तो एटलीस्ट मैं उसे देख तो सकती ही हूँ। कहते हुए वानी मुस्कुराने लगी। वही आकाश वानी को घूरे जा रहा था, जिसे देख वानी को मजा आ रहा था। वो जानबूझकर आकाश की परेशान कर रही थी। तभी आकाश की बात सुनते ही वानी के होश उड़ गए। आकाश वानी की आंखों में देखते हुए बोला, उससे पहले ही मैं उस आदमी को इस दुनिया से उठा दूंगा। वानी आकाश की आंखों में देख रही थी जहां उसे अपने लिए प्यार और जुनून दिख रहा था। तभी आकाश बोला, तुम ऑफिस ज्वाइन क्यों नहीं कर रही? अब आकाश नीचे था और वानी उसके ऊपर लेटी थी। वानी आकाश के सर पर अपना सर रखते हुए बोली, ऐसे ही, अब मेरा मन नहीं है वहाँ काम करने का। जिस पर आकाश बोला, नहीं तुम वहाँ काम करोगी और यही तुम्हारी सजा होगी। तभी आकाश वानी को अपने करीब खींचकर उसके होठों पर किस करने लगा। वानी भी उसे नहीं रोकती और फिर दोनों एक साथ ही हमबिस्तर हो गए। थकने के बाद दोनों एक दूसरे की बाहों में सो गए। अब उनके बीच की सारी गलतफहमी और गुस्सा खत्म हो चुका था। वहीं दूसरी तरफ रात को दो बजे रूही को फिर से भूख लग गई थी। रूही झुंझलाते हुए खड़ी और खुद से बोली, अबे यार इस भूख का मैं क्या करूं? रूही अभी ये सोच पार परेशान हो रही थी कि तभी उसकी आंखें चमक उठी। रूही खुश होते हुए अपने कमरे से बाहर निकली और आगे की तरफ बढ़ गई। रूही अब एक कमरे के सामने खड़ी थी। रूही दरवाज़ा खोलने की कोशिश करती है लेकिन वो अंदर से बंद था। ये सोचकर रूही परेशान हो गई। तभी उसे एक आइडिया आया। रूही चलकर पास के बनी खिड़की के पास गई। उस खिड़की को धक्का देते ही वो खुल गई। रूही फिर उस खिड़की से कमरे के अंदर जाती है। तभी उसकी नज़र बेड पर सो रहे आदि पर जाती है, जो अपने तकिए को गले लगाकर सो रहा था। उसके चेहरे पर उसके बाल बिखरे हुए थे। वो सोते हुए क्यूट लग रहा था, जिसे रूही देखने लगी। रूही इसके करीब जाकर आदि को देखती है और फिर मुस्कुराते हुए खुद से कहती है, वैसे ये सधु उतना भी बुरा नहीं है।
रूही अभी आदि को देख ही रही थी कि तभी आदि की आंख खुल गई। रूही को अपने सामने इतने करीब से देखकर आदि एकदम से डर गया। वो चिल्लाते हुए भूतनी कहते हुए रूही से दूर हुआ, जिसे चिल्लाता देख रूही भी डर गई और जल्दी से आदि के ऊपर चढ़कर उसके मुंह को अपने हाथ से बंद कर बोली, ओ फट्टू इंसान मैं हूँ। रूही की आवाज़ पहचानते ही आदि थोड़ा नॉर्मल हुआ, लेकिन जैसे ही उसे एहसास हुआ कि वो और रूही अभी किस पोजीशन में है, ये देख आदि के होश उड़ गए। आदि जल्दी से रूही को खुद के ऊपर से हटाकर उसे बेड पर फेंक देता है। आदि के अचानक से ऐसा करने से रूही संभल नहीं पाई और बेड से होते हुए वो सीधा बेड से नीचे गिर गई। बेड से गिरते ही रूही दर्द से चिल्ला उठी, जिसके ऐसा करते ही आदि को अपने किए का एहसास हुआ। आदि जल्दी से भागकर खड़ा हुआ और रूही के पास जाते हुए बोला, तुम ठीक तो हो? जिस पर रूही गुस्से में चिढ़ते हुए बोली, एक तो पहले खुद बेड से नीचे गिराकर दर्द दो, फिर उसके हाल चल पूछकर उस पर नमक मिर्ची छिड़को। रूही की बातें सुनकर आदि नासमझी से बोला, क्या? लेकिन उस पर ज़्यादा ध्यान न देते हुए आदि रूही को अपनी बाहों में उठाकर उसे बेड पर बैठाते हुए उससे पूछे, तुम इतनी रात को मेरे कमरे में क्यों आई हो? जिस पर रूही झल्लाते हुए बोली, वो क्या है, मैं तुम्हें मिस कर रही थी इसलिए। रूही खुद से बड़बड़ाते हुए आगे बोली, डफर कहीं का, जिसे आदि नहीं सुन पाता। तभी आदि बोला, अब बताओगी भी? जिस पर रूही बोली, वो मुझे भूख लगी थी। रूही की बात सुनते ही आदि उसे आंखें फाड़कर देखने लगा। आदि अपने सर पर हाथ रखते हुए बोला, अगर तुम्हें भूख लगी ही थी तो किचन में जाती, मेरे पास क्यों आई? जिस पर रूही मुंह बनाकर बोली, तुम्हें पता तो है मुझे खाना बनाना नहीं आता। जिसे सुन आदि शांत हो गया। वो रूही से बोला, तो तुम मुझसे क्या चाहती हो? जिस पर रूही मासूम सा चेहरा बनाकर बोली, तुम मेरे लिए कुछ खाने को बना दो। जिसे सुनते ही आदि उसे खा जाने वाली नज़रों से देखने लगा। तो आगे की कहानी में क्या होगा? क्या वाणी आकाश की बात मानकर ऑफिस ज्वाइन करेगी? और रोहन क्या करने वाला है? क्या आदि मीरा के लिए खाना बनाएगा या नहीं? और इनके प्यार की रेलगाड़ी कहाँ तक पहुंची?